नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के channel में। और आज हम अपनी 9 अगस्त 2017 को जो CGL का एग्जाम हुआ था थर्ड शिफ्ट में, वो एग्जाम करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये सेवन्थ वीडियो है और इससे पहले की जो प्रीवियस वीडियो है एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है SSC प्रीवियस एग्जाम करके, तो वहाँ पर आप लोगों को छः वीडियो वहाँ मिल जाएंगी। और प्रीवियस एग्जाम जो है उनकी अगर एक बार प्रैक्टिस हो जाए, क्योंकि हमें पता है आने वाले टाइम में SSC के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, तो जितना अच्छा प्रीवियस एग्जाम को हम लगाएंगे तो उनसे सीखेंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं या तो वो क्वेश्चन रिपीट हो जाए या फिर हमारे जो, जो जितने भी कॉन्सेप्ट हमने सीखा हुआ होता है वो बहुत जल्दी रिवाइज हो जाते हैं। तो बेस्ट वे रहता है कि एग्जाम की अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो अपना मॉक टेस्ट से भी पहले प्रीवियस एग्जाम को देख लेना चाहिए या उनको प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो आपका फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन है वो दोनों एरर के ऊपर है। फर्स्ट ट्राई आप लोगों को करना है, वीडियो पॉज करनी है और मतलब फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है कि इन दोनों में एरर क्या है। चलिए कोशिश करिए। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन करने की कोशिश की होगी। देखिए ये जो कॉन्सेप्ट है जो आपके सामने, या फिर मैं ये जो नाइन्थ अगस्त को जो एग्जाम हुआ है थर्ड शिफ्ट के, थर्ड शिफ्ट में, तो इससे पहले जो छह वीडियोस थी उसके अंदर भी मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट बताया है कि एरर से रिलेटेड कितनी बार क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो रहा है। सेम इसके अंदर भी है, क्वेश्चन इस बार रिपीट होकर आया है। चलिए एक बार फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है my my brother find it difficult to pass away the time at our grandparents house. मेरे भाई को मुश्किल हुई अपना टाइम पास करने में। ऑब्वियसली यहां पर पता चल रहा है ना, टाइम पास की बात हो रही है। To pass, to pass what time, time को पास करने में मुश्किल हुई कहां पर, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स के घर के घर में। क्लियर। तो यहां पर एक बात ध्यान रखनी है कि टू पास, एक तो ये पास अवे, पास अवे का मतलब होता है डाई, यानी मर जाना किसी का। तो ये वाली बात हो रही है, भाई तुम टाइम को थोड़ा मार रहे हो। क्लियर। टू पास, यहां पर अवे एक तरीके का फालतू का वर्ड यहां पर डाल रखा है, किसी को मारने की बात नहीं हो रही है, तो सिंपल यहां पर आना था to pass the time. Clear. यहां पे तो इसमें एरर हो गया। अच्छा, जो सेकंड के अंदर है, सेकंड के अंदर नो सूनर, देखिए बहुत बार I think मैंने जब से ये 2017 के एग्जाम को मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं, ये जो क्वेश्चन आ रहा है ये शायद फोर्थ टाइम रिपीट हो रहा है। आप प्रीवियस वीडियो देखोगे ना, छह वीडियो, छह वीडियो के अंदर तो चार, ये तीन बार आ चुका है ऑलरेडी, चौथी बार अब आ रहा है, फोर्थ टाइम रिपीट हो रही है। अब देखिए नो सुनर के बाद जितनी इजी चीजें होती है ना, ये छोटी छोटी चीजें याद रख कर, कर मतलब की कोशिश किया करो कि ये याद रहें। जैसे नो सुनर के साथ एक पेयर लगता है then का, तो टी एच ए एन आना है, तो सिंपल आपका यहाँ पर किस में जाएगा, थर्ड के अंदर। अरे क्वेश्चन पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। कई होता है ना कि सर हमें इंग्लिश इतनी समझ में नहीं, समझ में नहीं आती, हमें, हम क्या करें, प्रॉब्लम हो रही है। तो एक एट the and क्या आप छोटा मोटा तो ट्रिक लेके चलो ना अपने साथ कि भाई नो सुनर के साथ then का पेयर बनता है, हार्डली के साथ वेन का पेयर बनता है, तो ये चीजें साथ लेकर चलो। अच्छा, सेकंड थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन एक बार जरा कोशिश करिए क्या करेंगे।
चलिए थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। Dash you work hard you can not succeed, dash you can, dash you work hard you can not succeed. अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी होगी ना तो मैंने आपको लोगों को बताया था इफ का पेयर बनता है, इफ का जब पेयर बनता है तो एक यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट आता है, एक यहाँ पे सिंपल इंटर-, सिंपल इंटरेस्ट क्या मतलब मैथ की बात करूँ, simple tense, simple present tense आता है, सिंपल प्रेजेंट टेंस आता है। और सेकंड इसके बाद इफ के साथ यहाँ पर लगा होगा सिंपल प्रेजेंट के साथ, तो इफ इसके बाद अगला जो क्लोज लिखा होगा वो किसमें लिखा होगा, विल या फिर कहूँ फ्यूचर, सिंपल फ्यूचर के अंदर, विल क्या सिंपल फ्यूचर के अंदर वो बात लिखी होगी। तो जरा यहाँ पर देखो, dash you work hard you can not succeed. भाई तुम्हारी बात हो रही है, अगर तुम सक-, तुम वर्क हार्ड नहीं करोगे, ये वही वाला कॉन्सेप्ट है, ये वही वाला कॉन्सेप्ट है, अगर तुम वर्क हार्ड नहीं करोगे तो तुम सक्सीड नहीं हो सकते। यहाँ पर इफ नहीं आ सकता, इफ क्यों नहीं आ सकता, आगे नेगेटिव की बात हो रही है, टिल और अनटिल भी वैसे भी नहीं आएंगे, यहाँ पर आएगा अनलेस, तो यहाँ पर थर्ड में आ जाएगा अनलेस, क्योंकि अनलेस के अंदर एक तरीके का नेगेटिव ही है यहाँ पर। आओ जरा, यहाँ पर टिल और अनटिल का जो है वो टाइम से Time से रिलेशन होता है, तो इसलिए वो नहीं आ सकते। कहीं आप सोचो कि आपने ये नहीं बताया। अच्छा फोर्थ में आते हैं, फोर्थ में है corruption is standing hindrance dash the nation's development. यहाँ पर एक प्रीपोजिशन का ही है, तो यहाँ पर इस वर्ड के साथ टू प्रीपोजिशन आएगी। क्लियर? यहाँ पे जो कुछ एक वर्ड्स हैं आपको याद रखनी पड़ेंगी कि उनके साथ क्या-क्या आते हैं, जो प्रीपोजिशन आती हैं, तो वो फिक्स्ड प्रीपोजिशन कहलाते हैं। अच्छा चलिए यहाँ पर फिफ्थ और सिक्स्थ के अंदर आप लोगों को, अ, इनके सिमिलर मीनिंग ढूंढने हैं, जैसे लेथर्जी का सिमिनिंग, अ, सिमिलर मीनिंग क्या होगा, सेम टू सेम हुडविंक का, अ, सिमिलर मीनिंग क्या होगा, एक बार जरा कोशिश करिए। ओके, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। अच्छा फिफ्थ में यह है लेथर्जी। लेथर्जी का मतलब होता है सुस्त, आलसी, ठीक है, सुस्त आलसी। तो आपको पता है एक्टिविटी, अरे एक्टिविटी के अंदर तो कोई, अ, आप काम कर रहे हो ना, एक्टिविटी हो रही है आपकी उसके अंदर, तो ये तो हो नहीं सकता इसका सिमिलर मीनिंग। हाँ ड्राउजी, ड्राउजी का मतलब होता है मुरझाया हुआ, ड्राउजी का मतलब होता है मुरझाया हुआ, तो मुरझाया हुआ या फिर कहूँ, अ, सुस्त, तो दोनों ही सेम है। तो लेथर्जी का जो सिमिलर मीनिंग में क्या आ जाएगा, ड्राउजी। अच्छा मोडेस्ट, मोडेस्ट का मतलब होता है एक, अ, मतलब मामूली सा, बिल्कुल मामूली सा हो गया। प्लेजर, प्लेजर मतलब कि किसी को एकदम, अ, खुश करना, प्रसन्न करना, तो वो, वो वाली बात आ गई। तो यहाँ पर तो लेथर्जी का सिमिलर मीनिंग यहाँ पर आएगा ड्रॉजी। तो यहाँ पर एक साथ आपके देखा एक दो तीन चार पांच, पांच वर्ड्स आपके यहाँ पर हो जाएंगे। साथ ही साथ अगले में देखिए हुडविंक, हुडविंक का मतलब होता है छलना, धोखा देना। क्या होता है? छलना, धोखा देना। अरे धोखा देना ऐसे नहीं होगा ना, हाँ यही होगा, धोखा देना। क्लियर? तो हुडविंक का मतलब होता है छलना, धोखा देना। अच्छा हुडविंक का अब यहां पर इनके अंदर इनका सेम मीनिंग ढूंढे तो ये अगला है डिफ्रॉड। डिफ्रॉड का मतलब भी वही होता है, छलना, सेम टू सेम छलना, तो धोखा देना। तो ये आ गया इसका आपके सामने मीनिंग। अच्छा ये क्या है, इलिसिट। इलिसिट का मतलब होता है, अ, <clears throat> अवैध, इलिसिट का मतलब होता है अवैध। सीक्रेट, स्टेयर, स्टेयर का मतलब होता है घूमना, सीक्रेट का तो आपको पता है रहस्य हो गया, क्लियर। अच्छा, ये जो सेवन्थ और एट्थ क्वेश्चन है इसके अंदर आप लोगों को अपोजिट मीनिंग ढूंढने हैं। मल्टी फैसेटेड का आपको अपोजिट मीनिंग ढूंढना है और ट्रेपिडेशन का अपोजिट मीनिंग ढूंढना है। चलिए जरा एक बार कोशिश करिए। ओके, चलिए, मल्टी फैसेटेड, मल्टी फैसेटेड का मतलब होता है बहुमुखी, जिसके बहुत सारे रूप होते हैं। यानी भाई साहब उसको कैसे पहचाने, एक तो यार वो इतना बहरूपिया है, मतलब ऐसा नहीं कि उसने म-, मुंह के ऊपर एक तरीके का नकाब लगा, एक बोलते नहीं यार ये तो बहुत, अ, दोगला इंसान है, इसके तो बहुत अनेक रूप हैं, तो वो चीज़ है, बहुत अलग अलग रूप लेके घूमता है, मल्टी फैसेटेड। तो यहाँ पर ये जो वर्ड है एड्रोइट, एड्रोइट का मतलब होता है निपुण, एड्रोइट का मतलब होता है निपुण, चालाक, ठीक है। तो इसका अपोजिट क्या होगा, एक तो होता है ना बहुत बहुत ज्यादा इसके अंदर आपके फेस हैं, बहुत बहुरूपिया है, तो एक होगा ना बिल्कुल सिंपल सा, तो ये रहा, चीख चीख के बोल रहे हैं, इसका मल्टीफैसेटेड का अपोजिट क्या आ जाएगा, सिंपल। अच्छा, यहाँ पर प्लाइबल, प्लाइबल का मतलब होता है कोमल, लचीला, ठीक है, प्लाइबल का मतलब होता है कोमल, लचीला। हैंडी मतलब कि आसान, ठीक है, हैंडी यानी आसान, तैयार, सुविधाजनक, क्लियर। अच्छा, ट्रेपिडेशन, ट्रेपिडेशन का मतलब होता है घबराहट, कांपना, ठीक है, ट्रेपिडेशन का मतलब होता है घबराहट, कांपना। अब आप किसी मतलब कि कोई कांप रहा है तो उसका अपोजिट क्या होगा, अरे वो बिल्कुल शांत है यार, वो कांप नहीं रहा, तो काम, तो इसका अपोजिट क्या चला जाएगा, काम। अच्छा, बाकी का तो मुझे लगता है कि आप लोगों को आते होंगे, बोल्ड, फियर, वायलेंट, ये तो बहुत आसान है। चलिए नाइन्थ और टेंथ जो है वो है ईडियम्स। चलिए कोशिश करिए एक बार करने की। ओके, नाइन्थ, नाइन्थ कह रहा है किक द बकेट। बहुत बार, बहुत बार ये ईडियम है जो वो रिपीट होता रहा है। किक द बकेट का मतलब होता है टू डाई, मर जाना। अच्छा, an axe to grind, an axe to grind का मतलब होता है to have a selfish motive, तो इसका ये हो गया। ये वाले जो ईडियम्स है ना, इनको याद करने के लिए, इनको याद करवाने के लिए मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है ईडियम एंड फ्रेजेस करके। वहां पर जो वीडियोस हैं उसके अंदर मैंने इमेज के थ्रू, ट्रिक के थ्रू ये चीज़ें करवाई हुई हैं, तो आप जाकर वो देख सकते हैं। साथ ही साथ ग्रामर की भी मैंने बहुत सारा कॉन्सेप्ट आप लोगों को करवा दिया, तो वो भी आप देख सकते हैं, आपकी ग्रामर वहाँ पर मजबूत हो जाएगी। और बेस्ट वे तो यहाँ पर चल रहा है कि आपकी सारी चीज़ें यहाँ पर रिवाइज हो ही रही हैं। अच्छा, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में क्या है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, इलेवेंथ में क्या रहा है कि आ, मतलब दोनों के अंदर आप लोगों को सेंटेंस इंप्रूव करने हैं। सेंटेंस इंप्रूव जो आपके सामने ये बोल्ड अक्षर्स में दे रखे हैं ना वर्ड्स के अंदर जो, तो इनको इंप्रूव करके लिखना है। चलिए एक बार कोशिश करिए। ओके, इलेवेंथ पे आते हैं। इलेवेंथ के वी आर लुकिंग फॉरवर्ड, देखिए फॉरवर्ड के साथ आता है we are looking forward to, we are looking forward to या वी आर लुकिंग फॉरवर्ड, यहाँ कहाँ गया, हाँ वी आर लुकिंग, अरे ये यहाँ पर ना स्पेस मैंने गलती से दे दिया कि मेरे से ही गलती होगी, ये एक साथ है, थिंक वी आर लुकिंग ऐसा नहीं है, we are looking forward to ये आएगा क्योंकि फॉरवर्ड के साथ टू प्रीपोजिशन लगती है, ध्यान रखना इस चीज़ का, बाकी नहीं आएंगे। अच्छा ट्वेल्थ के अंदर क्या है, he promised to mend his way, ये बिल्कुल सही है, इसके अंदर कोई एरर नहीं है, क्लियर। अच्छा आगे चलते हैं, थर्टींथ और फोर्टीन्थ, थर्टींथ और फोर्टीन्थ के अंदर आपके सामने है one word substitution. One word substitution का मतलब होता है ना अनेक शब्दों का एक शब्द। जैसे पहला जो आपके सामने दिया हुआ है थर्टींथ, वो कह रहा है one who is determined to take full revenge for wrong done to him, जो उसके साथ बुरा हुआ है उसको हम क्या कहेंगे, तो उसको क्या कहेंगे, वो व्यक्ति क्या कहलाएगा, वंडिक्टिव। वंडिक्टिव, तो वंडिक्टिव कहाँ है, ये रहा फोर्थ, क्लियर। आगे ये निगर, निगर ये चॉकलेट कलर का होता है, या फिर आपने निगर निगर सुने भी होंगे, ठीक है। ये है पेडेंटिक, पेडेंटिक का मतलब होता है पर, जरूरत से ज्यादा शुद्ध होना, ठीक है, पेडेंटिक का। एनमिटी का मतलब होता है दुश्मन, तो वेंडिक्टिव, वेंडिक्टिव का आ गया यहाँ पर इसका आंसर। फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ कह रहा है just punishment for wrong doing, ये भी सेम टू सेम है लेकिन इसमें थोड़ा सा फर्क है, ये है प्रतिशोध की देवी एक तरीके का, ऐसे करते हैं। अच्छा यहाँ पर आएगा नेमेसिस, यहाँ पर क्या है इसका नेमेसिस, क्लियर। यहाँ पे आगे चलते हैं। अच्छा फिफ्टींथ और सिक्सटींथ के अंदर आप लोगों को इनकरेक्ट स्पेलिंग छांटनी है कि जो इसके अंदर गलत लिखा हुआ है। चलिए फिफ्टींथ के अंदर आते हैं। फिफ्टींथ में जो आपके सामने जो आ, गलती है वो है ग्लैमरस, क्लियर। यहां पर सिक्सटींथ, सिक्सटींथ के अंदर क्या है, सस्टेनेंस, ये रहा यहां पर, ये यहां पर ई जो है वो एक स्थान पर, ई जो है वो एक स्थान पर आने वाला है, क्लियर हुआ। तो ये जो थे ये आपके सामने आ, क्या कहते हैं स्पेलिंग टेस्ट हो गए। अच्छा ग्लैमरस, अच्छा अरे ऊपर भूल गया क्या, ग्लैमरस के बाद ये आर के बाद आर ओ यू एस आना था, ठीक है, इसका ध्यान रखना, ये भूल गया मैं। अच्छा सेवनटीन्थ और एटीन्थ, सेवनटीन्थ और एटीन्थ में देखिए सेवनटीन्थ और एटीन्थ पी क्यू आर एस है, आपको इनको जो सेंटेंस है वो सही क्रम में आपको जचाने हैं। सेवनटीन्थ का क्या होगा, एटीन्थ का क्या होगा, यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये सेवनटीन्थ के हैं और ये एटीन्थ के ऑप्शंस हैं। चलिए एक बार कोशिश करिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये वाली चीज़। ओके सेवनटीन्थ पे आते हैं। सेवनटीन्थ है, देखिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी छोटी मोटी कि आप अगर कंफ्यूज होते हैं कि पहला सेंटेंस कौन सा आएगा तो थोड़ा बहुत ऑप्शन से हेल्प ले लो। ऑप्शन के अंदर देखिए आपके सामने दे रखा है क्यू क्यू क्यू, तीन मतलब कि चारों चारों के अंदर क्यू है, तो यानी आपको इतना समझ आया इस क्यू से स्टार्ट होना है। तो क्यू क्या कह रहा है, comfort is now one of the cause of its own spread, मतलब जो कंफर्ट है वो खुद मतलब इतना ज्यादा इसका खुद का कारण है कि वो ज्यादा फैलने लग गया, सबको कंफर्ट चाहिए, ठीक है।
अच्छा, यहाँ पर आर पी पी एस क्या आएगा? पी के बाद क्या कह रहे हैं? To those who known comfort discomfort is real torture. जो कंफर्ट को जानते हैं उनके लिए डिस्कम्फर्ट क्या एक बहुत, बहुत बड़ी चुनौती हो जाती है, असुविधा हो जाती है उनके लिए। अच्छा, आर क्या कह रहा है? The more comfort is brought into the into the world the more it is likely to be valued. जितना ज़्यादा कंफर्ट आएगा उतनी उसकी ज़्यादा वैल्यू बढ़ती चलेगी। अच्छा, एस क्या कह रहा है? It has now become a physical habit, a fashion and idol to be pursued for its own sake. अच्छा, यहाँ पर भी मैंने ओ डब्ल्यू एन के बीच में स्पेस दे डाला। अच्छा, ये कह रहा है कि इट इज नाउ, ये एक हैबिट बन चुकी है, ये एक फैशन बन चुका है, यहाँ पर सभी लोग इसके लिए भाग रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कंफर्ट की बात हो रही है, कंफर्ट से बेटर तो इसके बाद ये रहेगा कि इसके बाद ये बात बोली जाए कि कंफर्ट के बाद क्या हो रहा है इसके अंदर, क्यों फैल रहा है, क्योंकि एक आदत बन गई है, फैशन में आ चुका है। तो Q S is the right answer. तो क्यू एस देखा जाए तो एक में ही है, तो फोर्थ। अच्छा, यहाँ पर आते हैं एटीन्थ। एटीन्थ कह रहा है, अ, यहाँ पर आप ऑप्शन देख लीजिए क्यू क्यू एस एस, तो या तो क्यू से स्टार्ट होगा या एस से स्टार्ट होगा। क्यू पर आते हैं, अरे बहुत गड़बड़ कर रखी है मैंने, यहाँ पर भी यूज्ड के अंदर यू के अंदर भी वो दे रखे मैंने, स्पेस दे दिया। अच्छा, यहाँ पर क्यू क्या है? Courage is required to explore our secret life because we must first withdraw from the social mirror where we are fed positive and negative feedback continuously. मतलब कि करेज की बहुत ज़्यादा रिक्वायर होती है कि हम अपनी जो लाइफ को एक्सप्लोर करना चाहते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें इस सोशल मिरर से बाहर निकल रहा होगा, इस समाज से बाहर निकल रहा होगा जो हमें नेगेटिव या पॉजिटिव के फीडबैक के मतलब तोल के रख रखा है कि इन चीज़ों से। अच्छा, एस क्या कह रहा है? एस कह रहा है as we get use to this social feedback it becomes a comfort zone. अगर हम इस चीज़ के आदी हो जाएंगे तो हम ये कंफर्ट जोन में पहुंच जाएंगे और उससे बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा। अगर सोशल फीडबैक में कि कौन क्या कह रहा है हमारे लिए, तो ये हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा, ये कंफर्ट जोन हो जाएगा, हम उसके अकॉर्डिंग काम करने लग जाएंगे। तो मेरे हिसाब से जो क्यू है वो बेस्ट रहेगा, क्योंकि कंफर्ट की पहले बात हो रही है, मतलब कि सोशल सोशल चीज़ों की पहले बात हुई है तो उसके बारे में बात बोलेगी या फीडबैक के बारे में, तो फीडबैक यहाँ पर आया तभी तो क्यू एस आएगा, मतलब कि क्यू तो आएगा आएगा, एस तो अभी नहीं आएगा, तो क्यू आ गया पहले पे। अब देखते हैं इसके बाद ये दो रह गए यहाँ पर, ये दो रह गए, इन दोनों को देख लेते हैं। क्यू के बाद एस आएगा या क्यू के बाद आर आएगा। आर क्या कह रहा है? And we and we may opt to avoid self, अरे कहाँ गया, हाँ, and we may opt to avoid self examination and idle away our time in a vacuum of reverie and rationalization. अच्छा, ये क्या कह रहा है कि हम हम शायद उस चीज को अवॉइड कर देंगे जो हम खुद एग्जामिनेशन करते हैं, हम दूसरों के ऊपर छोड़ देंगे कि आप हमें एग्जामिन करके बताओ कि हम अच्छे हैं या बुरे, वो हमारे ऊपर नेगेटिव पॉजिटिव चीज़ों को वो छांटने लग जाएंगे, तो हम हमारा खुद का सेल्फ एग्जामिनेशन करना भूल जाएंगे, हम उसे अवॉइड करने लग जाएंगे।
तो यहाँ पर इस करेज के बाद तो एस सही रहेगा, क्योंकि आप बता रहे हो ना सोशल, इससे बाहर निकलना जरूरी है सोशल फीडबैक से। अगर नहीं निकलेंगे तो क्या हो जाएगा, हम खुद का सेल्फ एग्जामिनेशन कर नहीं पाएंगे, तो ये प्रॉब्लम आने लग जाएगी। तो यहाँ पर क्यू एस आर, तो क्यू एस आर तो ये रहा यहाँ पर, Q S R is right answer, तो फर्स्ट। अब आते हैं यहाँ पर नाइनटीन और एट ट्वेंटी, नाइनटीन और ट्वेंटी के अंदर, इसमें उन्नीसवें में आप लोगों को पैसिव एक्टिव करना है और ट्वेंटी के अंदर डायरेक्ट इनडायरेक्ट है। अच्छा नाइनटीन में आते हैं, नाइनटीन कह रहे हैं the kids were laughing at the old lady. देखिए वर है, लाफिंग है, यानी पास्ट Continuous है, तो पास्ट Continuous है, लाफ्ड तो आएगा और बीइंग इसके पहले आएगा, तो बीइंग जहां नहीं है वहां काट दो, बीइंग यहाँ है, बीइंग यहाँ है, ये नहीं है, तो यहाँ पर फोर्थ कट गया, फर्स्ट कट गया, दो बचते हैं आपके सामने, थर्ड आएगा या सेकंड आएगा, थर्ड आएगा। अच्छा दोनों में चीजों में क्या चीज को मतलब नहीं है, ये बी वाई फिर मैंने स्पेस कर दिया, यहाँ पर रख दिया। अच्छा यहाँ पर है एट बाय, यहाँ पर एट बाय है क्योंकि यहाँ पर एक एट प्रीपोजिशन है। देखिए पैसिव से एक्टिव से पैसिव जाते समय ध्यान रखना कि जो वर्ड्स हैं वो हम तुम्हारे आपको मिलने चाहिए वहां के अंदर, तो यहाँ पर आपको एट भी मिल रहा है, बाय मिल रहा है, तो राइट आंसर ये रहा। अच्छा do you want, do you want some more chocolates asked my cousin, तो यहाँ पर आस्क्ड मी, सैड टू तो होना नहीं है, तो ये कट गया यहाँ पर, ठीक है, ये तो कट गया। अच्छा आस्क्ड मी, आस्क्ड मी तो सब में है। अच्छा ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो दैट वाली चीज वैसे नहीं आएगा, तो ये कट गया, ठीक है। अब ये दो, या तो इफ आएगा या वेदर आएगा। इफ आई वांट ये गलत हो गया, इफ वेदर आई वांटेड, तो राइट आंसर आपके सामने फोर हो गया। तो ये एलिमिनेशन से जो, जो हो जाती हैं, क्लियर। अब 21 से लेके 25 तक जो है वो आप लोगों के सामने जो है वो क्लोज टेस्ट है। चलिए एक बार जल्दी से वीडियो पॉज करके ये पूरा का पूरा पैराग्राफ पढ़ लीजिए, छोटा सा है पैराग्राफ भी, क्या कहूँ इसको। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने तीन चार जो लाइनें दी हैं वो पढ़ ली होंगी। आओ जरा करते हैं। पहली जो बात बोली जा रही है, इन, एन इंडिपेंडेंट, एक जो आजाद है, एक जो स्वतंत्र है, able to upright, able and upright judiciary is the hallmark of a free dash country. जो एक आजाद, एक स्वतंत्र है, उसके अंदर वो काबिलियत होती है कि वो जुडिशरी को उठा सके, एक हॉलमार्क, अ, मतलब उसको कर सके। किसके लिए? एक कंट्री के लिए। वो कंट्री कैसी हो चाहिए? ऑटोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक, लिबरल या पार्टिसिपेटिव। तो भैया ऑटोक्रेटिव नहीं, वो क्या होगी? डेमोक्रेटिक होगी। ध्यान रखना यहाँ पर, इसमें क्या आ जाएगा? सेकंड। अच्छा आगे बोल रहे हैं the process of judicial appointment is, is of dash importance. भाई कितना है, कितना इंपॉर्टेंस? भाई बहुत ज्यादा, वाइटल, बहुत ज्यादा। तो यहाँ पर आ गया फोर्थ। ध्यान रखना इस चीज को। ये सारे के सारे जो पैराग्राफ है ना, या फिर ये तीन चार जो लाइन है, ये, तो ये सारी की सारी आपकी समझ के ऊपर है, आपने समझा कैसे है।
क्लियर। आप इनके मीनिंग देखेंगे ना, मॉर्न, सोशल, ये कहीं पर भी एडजस्ट नहीं होंगे यहाँ पर। अच्छा, at present, at present on account of the Supreme Court's last advisory opinion the dash of the executive, क्या होगा? कैरियर होगा, फ्यूचर होगा, रोल होगा, प्लाइट होगा। भाई रोल होगा ना, एग्जीक्यूटिव का क्या होगा? रोल होगा, उनका क्यों फ्यूचर होगा? जो रोल है किसका? एग्जीक्यूटिव का। And interference in appointment of जज इज, वो क्या कर दिया, अरे यहाँ पर, यहाँ पर लेके आना था, ये चीज यहाँ पर खत्म हो जाती, ठीक है। Is, is dash which in light of previous is most dash. अच्छा वो क्या हो गया है, सुप्रीम कोर्ट ने at present on account of Supreme Court's last advisory opinion, जो एक ओपिनियन दिया था, क्या दिया था ओपिनियन या फिर एडवाइजरी ओपिनियन क्या था कि जो रोल है एग्जीक्यूटिव का और इंटरफेरेंस है इसके अपॉइंटमेंट में, जजमेंट में, जजेस में, जजेस के अपॉइंटमेंट में जो इंटरफेरेंस है वो क्या हो, वो मैक्सिमम हो, वो मिनिमल हो, वो नेगोशिएबल हो, वो रीजनेबल हो। भाई वो मिनिमल हो, वो मिनिमल हो यानी कम हो। अब इससे क्या होगा, इससे क्या हुआ, इस चीज, इस ये जो बात बोली गई, इस ये जो फैसला हुआ, ये जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, which in light of, which in light of previous is most, is most adhered, neglected, rejected या वेलकम, उसका वेलकम किया गया। तो यहाँ पर आ गया फोर्थ, ठीक है। तो ये थे आपके सामने 25 इंग्लिश के क्वेश्चंस जो लगभग, मतलब लगभग क्या पूरे के पूरे 50 नंबर के। तो ऐसे ही हमें चीज़ों को आगे लेके चलना है, ये आपके लिए बेस्ट वे है, अ, इंग्लिश को समझने का, अ, आपके जो तैयारी को और ज़्यादा इन्हेंस करेगा। अ, आपको ये पीडीएफ जो है टेलीग्राम के एक चैनल का लिंक मिल जाएगा आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अ, लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ पर जाके ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you for watching this video.